उधारन दो प्रश्ण उस वृत्य का छेत्रफल ग्याद कीजिए जिसकी परीधी 176 cm है इस प्रश्ण में हमें एक ऐसे वृत्य का छेत्रफल ग्याद करना है जिसकी परीधी 176 cm है तो यहां वृत्य की परीधी बराबर 176 cm हम जानते हैं कि वृत्य की परीधी का मान कितना होता है दो पाई आर तो दो पाई आर बराबर हो गया 176 cm हम पाई का मान रख देते हैं पाई का मान है 22 बटे 7 गुनित आर बराबर यहां पर मिला 176 cm अब आर का मान ग्याद करना है हमें तो आर बराबर हो जाएगा 176 cm गुनित 7 और बटे में हमें प्राप्त होगा 2 गुनित 22 इसे हल करने के लिए हम दो के पहाड़े से अगर इसे सॉल करें तो 2 एकम 2 और यह हो गया 28, 28 यहने हमें हाँ पर 88 प्राप्त हुआ अब 22 से यदि हम इसे काटें तो चार बार में हमें 88 प्राप्त हो जाएगा तो 22 एकम 22, 22 चौक 88 यहाँ पर हमें बच रहें 4 गुनित 7 तो आर का मान होगा 7 चौक 28 त्रिज्या हमें मिल गई 28 cm तो अब हम अभिष्ट वृत्त का छेत्रफल ग्याद कर सकते हैं वृत्त का छेत्रफल बराबर बराबर पाई आर का वर्ग पाई का मान रख दिया हमने 22 बटे 7 और त्रिज्या हमें प्राप्त हुई थी 28 cm तो 28 का वर्ग इसे सरल करने के लिए हम 28 के वर्ग को लिखते हैं 28 गुनित 28 साथ से यदि हम इसे काटें साथ के पहाड़े से तो मिलेगा साथ एकम साथ साथ चोक 28 हम अब निकालते हैं 22 गुनित 4 और गुनित 28 जिसका मान हमें प्राप्त होगा 2464 वर्ग सेंटी मीटर तो हमें चाहे गए वृत्य का छेत्रफल प्राप्त हुआ है 2464 वर्ग सेंटी मीटर प्राप्त हुआ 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 है